नमस्ते आप सभी को, आपका स्वागत है मेरे चैनल Durga Tarot में और मैं हूँ वैशाली शर्मा, आपकी टैरो रीडर। तो आज की ये जो वीडियो है इसमें हम जानेंगे कि आपकी असली पावर क्या है या आप कैसे अपने आप को इस सिचुएशन से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है, आपको ये समझने की ज़रूरत है कि देखो आपके और पास ऐसे लोग हैं ना जो खुद गलत करते हैं लेकिन अपने आप को ऐसे दिखाते हैं कि उनके साथ गलत हो रहा है, है ना। मतलब कि ये है कि असलियत में वो हमेशा आपके साथ गलत करते हैं और गलत इन द सेंस आपने कभी उनकी हेल्प भी नहीं मांगी या आप कभी उन पर बर्डन नहीं बने, है ना। आपने अपनी आ, कोशिश करी कि आप अपनी प्रॉब्लम्स उन लोगों से दूर रखें और उनको परेशान ना करें, लेकिन फिर भी उन लोगों ने क्या किया, जो आपको मतलब ये तो ना जिससे आप अपने आप को हेल्प कर रहे थे, आप अपने आप को बचा कर चल रहे थे या अपने आप को संभाले थे जिस चीज़ से, उसी चीज़ पर अटैक किया है इन लोगों ने, है ना। तो मतलब ये है कि आप इनसे कुछ नहीं मांग रहे थे, आप इंडिपेंडेंट टाइप के थे। इंडिपेंडेंट मतलब ये भी होता है ना कि खुद को संभाल लेना अपने आप से ही, है ना, किसी और के आगे रोना धोना नहीं। तो इन लोग ने क्या किया, जो आप ऐसी जो आपकी क्वालिटी थी उसमें भी उन ये लोग खुश नहीं थे, सेटिस्फाइड नहीं थे, उसमें भी इन लोगों ने अटैक किया, है ना। तो लेकिन यहाँ पे आपको समझने की ज़रूरत है कि यहाँ आपका नुकसान हुआ है काफ़ी, मैं देख सकती हूँ, और हर तरह से नुकसान हुआ है। काफ़ी लोगों को अब्यूज़ वगैरह भी मिला होगा, हेल्थ का नुकसान हुआ है, या भाई कहते हैं ना चोट वगैरह भी लगी है आपको शायद, आ, मतलब खून वगैरह लग, चोट लगी है मतलब ऐसी, है ना, कि जैसे कहते हैं ना कभी-कभी लड़ाई झगड़े में कभी खून भी निकल जाता है, तो कुछ बहुत ज़्यादा अब्यूज़िव माहौल रहा होगा। वो ये सबके लिए नहीं, कुछ किसी लोगों के लिए होंगे जो जनरल मैसेज है ये कलेक्टिव में। तो लेकिन यहाँ पे जो आपकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है ना वो ये है कि आप खुश रहते हैं, है ना। आपकी जो हैप्पीनेस है, और आपकी जो हैप्पीनेस है ना वो दिखावटी बनावटी नहीं है। आप अंदर से जो कहते हैं ना अपने आप में ही सच में आप बहुत ज़्यादा खुश रहते हैं, सेटिस्फाइड रहते हैं ना। आप ऐसे नहीं हैं जो दूसरों के लिए नफ़रत लेकर चलते हों, क्योंकि ये जो लोग यहाँ दिख रहे हैं आपको, हो सकता है ये भले ही शो करते हों कि ये लोग बहुत खुश हैं, लेकिन अंदर से यकीन मानिए ये लोग बहुत ही ज़्यादा डरपोक किस्म के लोग हैं कि इनके पास सब कुछ होगा, मतलब कि इनके पास सारे साधन होंगे, सारी हेल्प होगी और सारी वो चीज़ होगी जिससे कि ये अच्छा कर सकें, अच्छा बन सकें या आगे बढ़ सकें, लेकिन फिर भी ये नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि इनके अंदर जो इनकी मेंटलिटी है वो लैक मेंटलिटी है, है ना। जैसे कि लैक मेंटलिटी मतलब हाय ख़त्म हो जाएगा, हाय नुकसान हो जाएगा, हाय कोई और जीत जाएगा, हाय उसका नाम हो जाएगा, हाय हम रह जाएंगे, हम क्या कहते हैं लूज़र हो जाएंगे, कोई हमसे ज़्यादा खुश है तो उनको ऐसा लगता है कि वो उनकी हार है, इन लोगों को किसी और की खुशी बर्दाश्त नहीं होती है, है ना। तो आप ऐसे लोगों के साथ हैं तो आप यकीन मानिए ये लोग खुद अंदर से बेचारे टाइप हैं और बहुत ही ज़्यादा ऐसे लो एनर्जी के हैं जो अपने आप से ही नफ़रत करते हैं। क्योंकि अगर ये लोग अपने आप से प्यार करते होते तो ये अपनी लाइफ में इतनी ज़्यादा गंद ना फैलाते और आपको इतना ज़्यादा तंग नहीं करते, है ना। तो आपकी जो असली पावर है वो है आपकी जो इनर हैप्पीनेस है। और और एक बात और है, आपकी हैप्पीनेस फेक नहीं है, ये आपकी हैप्पीनेस अंदर से बहुत ही ज़्यादा प्योर है। और वो प्योर इसलिए मैं देख सकती हूँ क्योंकि आप ये हो ना, आपको कैसी भी चीज़ मिले आप बहुत ज़्यादा खुश रहते हैं, है ना। थोड़े में भी आपको ऐसा लगता है कि हाँ भाई भगवान साथ है, ये है तो भाई बहुत कुछ है लाइफ में, तो लोगों के पास ये भी नहीं होता है, है ना। और उसी से आप आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। मतलब आप एक बहुत ज़्यादा मेहनती इंसान भी हैं, ऐसे नहीं है आप जो बहुत बस जैसे कुछ लोग होते हैं जो एक पॉइंट पर आके बस बातें बातें बनाते रहते हैं और बहुत ही ज़्यादा उनकी लाइफ है ना एकदम मान लो ब्लॉक सी हो जाती है, अब उनको आगे नहीं बढ़ना होता है, है ना। पर आप ऐसे हैं कि आप आगे बढ़ने की ही कोशिश करते हैं, आप हर दिन को परफेक्ट बनाने की कोशिश करते हैं, हर दिन अपने कोशिश करते हैं कि एक ना एक कदम आप आगे बढ़ते रहें, है ना। और यहाँ पे आपका चाहे जो भी काम है, चाहे आप पेंटिंग करते हों या आप स्कूल में टीचिंग करते हैं या फिर आप कोई हीलर हैं या आप कोई भी जो काम करते हैं, भले आप घर की गृहिणी हैं या गार्डनिंग करते हैं, आप लोग हर चीज़ को बहुत प्यार से और परफेक्शन से करते हैं आप, है ना। अगर आप घर की गृहिणी भी है तो आप इतने अच्छे से घर का ध्यान रखती हैं अपने फैमिली मेम्बर्स का और अपने बच्चों का, कोशिश करती हैं कि हर दिन वो खुश रहें और उनकी, उन पर बर्डन ना आए, है ना। लेकिन यहाँ पे क्या है, आपके इतना कुछ अच्छा करने के बाद भी अगर आपके साथ इतना ऐसा व्यवहार किया जाता है तो आप कभी-कभी क्या है बहुत ज़्यादा डाउन फील करने लगते हैं, है ना। और एक तरीके से आपको ऐसा लगता है कि अभी शायद आप लोगों की इतनी उम्र नहीं होगी, पर फिर भी आपको ऐसा लगता है कि लाइफ शायद ये लाइफ का एंड है। आपको ऐसा लगने लगता है कभी-कभी कि ये लोग कभी आपको खुश नहीं रहने देंगे, है ना। लेकिन यहाँ पे आपको ये समझना है, जो दुर्गा माँ है या यूनिवर्स है, जिस जिस पर भी आप विश्वास करते हैं, वो ये कहते हैं आपके मन में कितने भी नेगेटिव थॉट भर लें ये लोग, ये लोग कितनी भी कोशिश कर लें कि आपको ये महसूस कराने के लिए कि आप अपने आप से नफ़रत करें, पर वो कभी नहीं हो सकता, क्योंकि आपके अंदर एक स्पेशल जो हैप्पीनेस है वो डिवाइन की हैप्पीनेस फ्लो करती है, है ना।
मतलब कि ये है, आप कितना भी वो दुख हो लें, लेकिन आपका जो माइंड है ना, जो आपके हायर सेल्फ है, स्पिरिट गाइड्स हैं, या जो आपके माइंड में जो मन की शक्ति होती है ना, जो आपकी मेमोरीज़ हैं और जैसा आपका नेचर है, वो आपको कभी हारने नहीं देगा, कभी आपको थकने नहीं देगा, या कभी आप देखेंगे ना, कभी आप गिव अप नहीं करेंगे। आपको, आपने खुद महसूस किया होगा ये बात कि ऐसा आप दुखी होते हैं क्योंकि आप भी एक इंसान हैं, है ना, आपको भी फील होता है, लेकिन आप क्या है, दुखी तो होते हो, लेकिन आपने ये खुद ऑब्जर्व किया होगा अपने बारे में कि आप फिर अपने आप से ठीक हो जाते हो, अपने आप ही अंदर आपको एक शांति मिल जाती है, अपने आप से ही आप खुश हो लेते हो, है ना। आपने ये खुद नोटिस किया होगा। तो ये वाली जो क्वालिटी है ना, यही आपकी सबसे बड़ी शक्ति है। तो इसको हमेशा बनाकर रखो और बाहर से जितने भी आपको ये धोखे मिल रहे हैं ना, जितने भी परेशानी है, इसके लिए तो आपको बिल्कुल चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसका जो इलाज है वो ज़रूर है आ, माता रानी के पास। आपको मतलब आप देखेंगे आपको स्टेबिलिटी कैसे मिलती है, क्योंकि आपको ये देखना है कि हर चीज़ें कहीं ना कहीं आपको लेकर जा रही हैं, है ना। मतलब आपकी लाइफ आगे आगे मूव कर रही है, बढ़ रही है। अगर आपको आज ये सब ऐसा लग रहा है कि परेशानी है, दिक्कत है, पर आप देखेंगे कि ये सब चीज़ें कनेक्टेड हैं आपके फ्यूचर से, और आप देखेंगे कि फ्यूचर में कैसे बैलेंस आता है, कैसे न्याय स्थापित होगा और जैसे को तैसा मिलेगा, है ना। तो पर आपको हमेशा ये ध्यान रखना है, हमेशा हैप्पी एनर्जी में रहो और अच्छे इंटेंशन के साथ कर्म करते रहो। बाकी आप पर्सनल टैरो रीडिंग और हवन सर्विसेज के लिए, माला जाप के लिए संपर्क कर सकते हैं। हवन जो हैं देखिए वो सबसे बेस्ट सर्विस हैं, ठीक है। आप ये समझिए, आप अगर टैरो रीडिंग भी लेते हैं तो वो आपको एक करंट एनर्जी के लिए आपके सवालों का जवाब दे देगी, वो जो खास करके आपको जनरल रीडिंग में भी मिल ही जाता है। लेकिन अगर आप जो ये हवन सर्विस लेते हैं, ये आपकी एनर्जी क्लेंजिंग का काम करते हैं, है ना। अब जब क्या है ना, एनर्जी क्लीन होती है तो वो आपको आ, क्या, अगर आप आज एक चीज़ बदलेंगे ना, अगर आप आज थोड़ी सी अपनी एनर्जी क्लीन करवाएंगे, या फिर उससे क्या होगा, आपको मेंटल क्लैरिटी आएगी और आप बेटर डिसीजन ले पाएंगे। तो आज का जो डिसीजन है ना, वो आपको सालों साल लंबे समय तक आपको फ़ायदा देगा। हम्म, तो इस तरह से जो ये हमारी हवन सर्विस है और माला जाप सर्विस है, ये आपको हेल्प करती हैं। बाकी चॉइस आपकी है, जो सेवा आपको लेनी हो आप संपर्क करके ले सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।